Assalamualaikum class free Grammar के book में आपने एक काम और करना है जैसे कि हमने कल एक exercise की थी इसी तरह बिलकूल हमने एक exercise एसकी आगे की आगे करनी है कल हमने preposition उब वे पड़े थे ठीक है preposition की हमने ये वाली exercise की थी अब हम इसका आगे का काम करेंगे ठीक है इसमें ये है change आपने new words बनाने है words into words आपने words से नए words बनाने है बस आपने क्या करना है one letter change करना है letter means जैसे हम A, B, C, D पढ़ते हैं तो उसमें से हमने one letter change करना है ठीक है इसकी example यह है आपके पास ठीक है यह आपने क्या करना है C, A, T, Cat यह लिखाव है आपके पास आपने C, A, T में से one letter change करना है C आपने कर दिया bet ब, A, T, bet ठीक है यह लिखाव है big ब, I, G, big इसका यहां बनाना है ऊपर B, I, G को हटा के हमने बना दिया T, bet फिसे किसे B, U, N, 1 आपने यह दोनों सेम रहने दिया एक change कर दिया आपने D कर M, U, D, mat यह इसमें से बना है mat आपने A की जगह U लिख दिया mat इस तरह आपके पास है dog, D, O, G, dog ठीक है आपने क्या कर रहा है one letter change करना है one letter means A, B, C, D का one letter यह आपने D हटा है इसके जगह C लगा दिया cog G हटा देंगे, C, A, T, cat आपने इसका A change किया O कर दिया cot बिल्कुल इ sand, lump, pack, ball आप जैसे यह ball है B, A, double L, ball हमने इसका one letter change किया यहाँ पर क्या कर दिया हमने L हटाया और D लिख दिया बैल्ड हो गया अगर हम चाहें तो यह A, double L सेम रहने थे और इसके जगह B की जगह हम W लिखते है यह बन गया ball सेम है नो बस हमने इससे one letter चेंज करना है ठीक ह कि अज़ सेमने धिए बदार है अगसे कि घभते हम बचार टात कि यहां रही बचने हम ठीक पार, अज़ सेम starter चम है